थर्ड में आपसे पूछा गया है प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा समझ लेना है, तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए पहले होता है, पहले आती है प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या, फिर आता है, पहला आ गया प्राकृतिक संख्या, दूसरा होता है पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या, जो तीसरा होता है वो होता है पूर्णांक संख्या, पूर्णांक संख्या। देखिए ये तीन नंबर होते हैं, तीन नंबर को आपको विशेष करके ध्यान रखना है। मैं आपको समझा देता हूँ तीनों क्या क्या होते हैं। प्राकृतिक संख्या वह संख्या होती है जो एक से लेके इनफाइनाइट तक जाती हैं। पूर्ण संख्या वह संख्या होती है जो जीरो से स्टार्ट होके इनफाइनाइट तक जाती हैं, और पूर्णांक संख्या यह होती है जो जीरो से लेके इधर भी इनफाइनाइट तक लिखी जाए और इधर भी माइनस में माइनस वन, इस minus one, minus two, minus three, ये इधर भी इनफाइनाइट तक, यानी कि इसमें ऐसी वैल्यू जो नेगेटिव हो और पॉजिटिव दोनों आती हैं उसको हम बोलते हैं पूर्णांक संख्या। तो देखिए इसमें जीरो से लेके इनफाइनाइट तक नंबर आएगी प्लस के, और यहाँ पे जीरो से लेके माइनस तक नंबर इनफाइनाइट तक जाएंगे, ठीक है। की बात करें पूर्ण संख्या वह संख्या होती है जो जीरो से लेके इनफाइनाइट तक लिखी जाती है, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस इनफाइनाइट तक। हम बात करते हैं प्राकृतिक संख्या वह संख्या जो वन से स्टार्ट होकर one two three four five six infinite तक लिखी जाए उसको हम बोलते हैं प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या एक से स्टार्ट होती है, पूर्ण संख्या जीरो से स्टार्ट होती है, और पूर्णांक संख्या जीरो से प्लस तक, पॉजिटिव के सारे इनफाइनाइट तक और नेगेटिव के सारे इनफाइनाइट तक लिखी जाने वाली संख्याएं हमारी क्या होती है, पूर्णांक संख्या। तो आपको बताना है, देखो पूर्ण संख्या, ये जो पूर्ण संख्या है ना पूर्णांक संख्या में आती है, पर ये पूर्णांक संख्या यहाँ पे देखो माइनस वन है तो क्या माइनस वन इसमें आती है क्या, नहीं आती ना। तो वही आपसे पूछा गया कि जो थर्ड में पूछा गया है कि आपको प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है क्या, ये पूर्णांक प्रत्येक पूर्णांक संख्या क्या पूर्ण होती है, प्रत्येक पूर्णांक संख्या पूर्ण संख्या नहीं होती है, ठीक है। यानी कि थर्ड वाला आंसर आपका असत्य आएगा, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा गया था पहले सेकंड वाले में क्या पूछा, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, जो प्राकृतिक संख्या है वो पूर्ण संख्या मिलती है क्या, तो सारी प्राकृतिक संख्या देखो यहाँ पे प्राकृतिक संख्या क्या होती है, एक से स्टार्ट होती है, तो ये एक एक इसमें भी आएगा, दो तीन चार पाँच छः सब इसमें भी आ जाएगा ना, तो यानी प्रत्येक प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या में आपको मिलेगी, इसीलिए प्रत्येक प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, पर सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं होती है, और साथ साथ सभी प्राकृतिक संख्या पूर्णांक संख्या हो जाएगी, बट पूर्णांक संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं होगी। इस बात को आपको ध्यान रखना, ये हो जाएगा और ये नहीं होगा, ठीक है। ये एरो इधर गया है। बात याद रखना कि प्रत्येक जो पूर्ण संख्या होगी वो पूर्णांक संख्या कहलाएगी, बट ऐसा कभी नहीं होगा कि पूर्णांक संख्या पूर्ण संख्या कहलाएगी। सब आपको दिया गया थर्ड वाले का आंसर क्या हो जाएगा, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होगी, तो बोल देना नहीं होगी, ये असत्य है। फोर्थ वाले की बात करें, प्रत्येक पूर्ण संख्या एक परिमेय संख्या होती है क्या, परिमेय संख्या ये जो चौथा आता है यहाँ पे होता है परिमेय संख्या, ठीक है।
परिमेय संख्या भी आता है, तो परिमेय संख्या भी लिख लो। तो आपको पूछा गया है, तो फोर्थ में पूछा गया प्रत्येक पूर्ण संख्या एक परिमेय संख्या होती है क्या? जो पूर्ण संख्या होती है वो परिमेय संख्या बिल्कुल होती है, ठीक है। ये बोल देना कहाँ, सभी पूर्ण संख्याएं परिमेय संख्या होती हैं और प्रत्येक पूर्णांक संख्या भी परिमेय संख्या होती है। बट ऐसा नहीं होगा कि प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्ण संख्या नहीं होती है, प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्णांक संख्या नहीं होती है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मैंने आपको बता रहा हूँ, पर अगर यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा तो मेरी आवाज़ को ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें समझना है। तो यहाँ पे आपको प्रत्येक पूर्ण संख्या एक परिमेय संख्या होती है, तो बोल देना हाँ सत्य है। और अगर हम फोर्थ की बात करें, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है क्या? प्रत्येक परिमेय संख्या, अब देखो प्रत्येक परिमेय संख्या, यह बोल रहा है ना प्रत्येक परिमेय संख्या क्या पूर्ण संख्या होगी? तो मैंने आपको बताया था प्रत्येक पूर्ण परिमेय संख्या पूर्ण संख्या नहीं होगी, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, यानी कि ये भी आपको दे रखा प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो ये आपका गलत है, ठीक है। हम अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या और परिमेय संख्या, ये सारे परिमेय संख्या के टाइप होते हैं, या तो आप बोल सकते हो परिमेय संख्या के ये भाग होते हैं। तो हम वन बाय वन समझ लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार या तो शांत होता है या तो अनशनी आवृत्ति होता है। तो ये आपको बता दिया गया है कि ये सत्य है, किसी भी परिमेय संख्या को आप टर्मिनेट कर सकते हैं, या तो अगर नहीं टर्मिनेट होगी तो उसकी वैल्यू पुनरावृत्ति होने लग जाएगी। तो यहाँ पे जो प्राकृतिक संख्या है, प्राकृतिक संख्या मतलब होता है नेचुरल नंबर, और इसकी बात करें पूर्ण संख्या मतलब होल नंबर। इसके बाद में हम पूर्णांक संख्या का मतलब बात करें तो क्या होता है, इंटीजर्स होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं इंटीजर। और परिमेय संख्या मतलब होता है रेशनल नंबर, ठीक है। तो देखिए अब आपसे पूछा जाएगा बताइए जो प्राकृतिक संख्या होती है पूर्ण संख्या होती है, तो बोल देना हाँ प्राकृतिक संख्याएं सारी की सारी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, और सारी की सारी प्राकृतिक संख्याएं पूर्णांक संख्या भी होती है, और सारी की सारी प्राकृतिक संख्याएं परिमेय संख्या भी होती हैं। बट ऐसा कभी भी नहीं होगा कि सारी परिमेय संख्या प्राकृतिक संख्या हो जाए, ठीक है। इसी प्रकार से ऐसा कभी नहीं होगा कि सारी पूर्णांक संख्याएं प्राकृतिक संख्या हो जाएं, और ऐसा कभी नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। और ऐसा कभी ऐसा नहीं होगा कि सारी सारी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं होंगी, ठीक है, ये बात गलत है। और इसके बाद में हम बात करें कि सारे के सारे जो पूर्ण संख्या होंगी वो पूर्णांक संख्या होगी, और सारी की सारी जो पूर्ण संख्या है वो परिमेय संख्या भी होगी। बट ऐसा कभी नहीं होगा कि सारी परिमेय संख्या हमारी पूर्ण संख्या हो, ऐसा नहीं होगा। और ऐसा कभी नहीं होगा कि सारी की सारी परिमेय संख्या आपकी पूर्णांक संख्या हो, ठीक है, ये भी नहीं होगा। आपको इस बात को विशेष करके ध्यान रखना है। और सारी की सारी जो पूर्णांक संख्या है वो परिमेय संख्या होती हैं, बट सारी की सारी जो परिमेय संख्या है वो पूर्णांक संख्या कभी नहीं होंगी, ये आपको यहाँ पे बता दिया हूँ। इसी के बेस पे आपको क्वेश्चन दे रखे हैं, इनको आपको समझना है, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसको ध्यान से सुन लीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा अपने नोटबुक में। देखिए आपको फर्स्ट में आपको ये समझना है कि जो सारी प्राकृतिक संख्या होती है वो सारे सारे प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या भी कहला सकती है, उसको कह सकते हो। प्राकृतिक संख्या को आप पूर्णांक संख्या भी कह सकते हो, प्राकृतिक संख्या को आप परिमेय संख्या कह सकते हो। बट ऐसा कभी नहीं होगा कि आप परिमेय संख्या को प्राकृतिक संख्या कह दो, ठीक है। ऐसी सारी परिमेय संख्या को हम प्राकृतिक संख्या नहीं कह सकते हैं और सारी सारी पूर्णांक संख्या को हम प्राकृतिक संख्या नहीं कह सकते और सारी के सारे पूर्ण संख्या को हम प्राकृतिक संख्या नहीं कह सकते। अगर आप ऐसे फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहे हो तो ये सारी होंगी, बट अगर आप रिवर्स डायरेक्शन में आ रहे हो तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। आपको ये समझ के चलना है। अब सेकंड की बात करेंगे, पूर्ण संख्या, सारी की सारी जो पूर्ण संख्या होती है वो पूर्णांक संख्या भी होती है, वो परिमेय संख्या भी होती है, बट ऐसा कभी नहीं होगा कि जो सारी की सारी परिमेय संख्या है वो पूर्ण संख्या हो जाए और सारी की सारी जो पूर्णांक संख्या है वो पूर्ण संख्या हो जाए, ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसा पूछा जाए पूर्णांक संख्या परिमेय संख्या होती है तो हाँ सारी की सारी पूर्णांक संख्या परिमेय संख्या होती है, बट ऐसा कभी नहीं होगा कि सारी परिमेय संख्या पूर्णांक संख्या हो। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। इसी के बेस पे आपको क्वेश्चन दे रखे हैं। देखिए आपको सेकंड क्वेश्चन में दे रखा है, क्या प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। आपको पूछा गया प्रत्येक प्राकृतिक संख्या क्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो बोल देना हाँ होता है, सत्य होता है, ठीक है। थर्ड में आपको पूछा गया है कि प्रत्येक पूर्णांक संख्या पूर्ण संख्या होती है, तो देखिए मैंने बताया कि प्रत्येक पूर्णांक संख्या पूर्ण संख्या कभी नहीं होती है। इसको आपको समझना है, कभी सारी की सारी जो पूर्णांक संख्या होती है वो कभी भी पूर्ण संख्या नहीं होती है, ठीक है। ये भी आपको बताया था कि अगर आप रिवर्स डायरेक्शन में आ रहे हैं तो ये नहीं होगा, ठीक है। और इसके बाद में अगर हम फोर्थ की बात करें तो प्रत्येक पूर्ण संख्या एक परिमेय संख्या होती है। प्रत्येक पूर्ण संख्या, प्रत्येक जो पूर्ण संख्या है वो परिमेय संख्या होगी, तो बोल देना हाँ होगी, ठीक है। अब बात करते हैं फिफ्थ की, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है क्या? प्रत्येक जो परिमेय संख्या क्या वो पूर्ण संख्या होगी क्या? पूर्ण संख्या इधर आएगी क्या? नहीं होगी, ठीक है, असत्य है। I hope कि दोस्तों आपको समझ में आ गए होंगे ये पांचों को पांचों क्वेश्चन।